Hello students, most welcome आपके अपनी YP Computer Classes की टू क्रिएटिव लर्निंग में। एक्चुअली पार्ट थ्री जो मैंने अपलोड किया उसमें टर्बो सी पर मैंने फाइव प्रोग्राम्स कराए थे, तो वहाँ पर प्रॉब्लम ये आ रहा है कि टर्बो सी को अच्छे से आप यूज़ नहीं कर पा रहे हो। तो देखो, दो तरीके हैं प्रोग्राम्स को बनाने के लिए। तो आज मैं ऑनलाइन compiler की हेल्प से बेसिक प्रोग्राम्स, मतलब two three basic programs solve करके बताऊंगा, लेकिन एट द एंड आपको टर्बो सी पर ही प्रैक्टिस करना है, बट बिगिनिंग के लिए आप ऑनलाइन compiler यूज़ कर सकते हो। तो अभी जो हम करने वाले हैं पार्ट फोर में HSC class twelfth computer science one के लिए C++ chapter three, तो उसमें हम ऑनलाइन compiler के थ्रू थोड़े से प्रैक्टिकल करके देखेंगे। Online compiler C++ आपको ये डालना है। देन इसके बाद जो प्रोग्रामिज नाम से आएगा, ये आएगा, दोनों में से आप कोई भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं क्या ले रहा हूँ, प्रोग्रामिज वाला ले रहा हूँ यहाँ पर। ओके, तो एक प्रोग्राम मैं एग्जीक्यूट करके बताऊंगा, बाकी के ऑलरेडी वो डन है तो उससे हम करके देखेंगे। अब नॉर्मली होता क्या, थोड़ा सा कंपैरिजन भी करते हुए चलेंगे। यहाँ पर हैज़ इंक्लूड आई स्ट्रीम डॉट एच, तो डॉट एच नहीं लिखना आपको, और कोनियो की फाइल भी देने की ज़रूरत नहीं है। तो जो हम कोनियो एक दूसरा हेड फाइल लगाते थे वो नहीं लगाने की ज़रूरत है, बट एक चीज़ यहाँ पर एड ऑन हो जाएगी, using name space S T D and semicolon, ये चीज़ ऐड हो जाएगी। बाकी का आप इसे इरेज कर सकते हो, रिटर्न जीरो को एज इट इज़ रखो। ओके, एंड एक छोटा सा प्रोग्राम कर लेते हैं। सपोज हमने ले, और यहाँ C L R S C R ये करने की ज़रूरत नहीं होती, इसे आप इग्नोर कर सकते हो। ओके, और एक कोनियो वाली लाइन को इग्नोर कर सकते हैं। एंड लास्ट में हम जो गैच लिखते हैं वो भी लिखने की ज़रूरत नहीं होती। मतलब थोड़ा सा मैं कंपेयर करके बता रहा हूँ कि क्या नहीं करना होता। एग्ज़ाम में तो आपको टर्बो सी के बेसिस पर ही लिखना है, ऑनलाइन compiler के बेसिस पर नहीं लिखना, लेकिन अंदर का जो पार्ट है वो सेम रहता है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ int a comma b comma c, एक छोटा सा प्रोग्राम जिसमें हमें टू नंबर ऐड करना है, सी आउट और एंटर एंटर टू नंबर्स, और सी इन के थ्रू हम एंटर कर लेते हैं, C in A and B, C out result is equal to, okay. तो अब मैं इसे रन करके दिखाता हूँ। यहाँ पर एक मैसेज आ जाएगा, एंटर, नहीं अभी तो एरर ही आ गया। ओके, तो इट इज़ नॉट, यहाँ पर डबल ए हो गया है इस वजह से। दोबारा से रन करते हैं।
एंटर टू नंबर आ गए, तो मैंने ट्वेल्व एंटर किया, ट्वेंटी एंटर किया एंड यहाँ पर आंसर थर्टी टू आ गया। तो परफेक्टली आंसर आ रहा है। तो आप इस टाइप से कर सकते हो। देखो यहाँ पर hash include iostream dot H की जगह पर आई स्ट्रीम लिखना है केवल। यूजिंग नेम स्पेस एक्स्ट्रा आ रहा है, वहाँ पर यूजिंग नेम स्पेस नहीं था। अगर मैं आपको कंपेयर करके बताऊँ यहाँ पर, तो देखो यहाँ पर ये है hash include iostream dot H, okay. तो आप इस टाइप से कंपेयर करके देख सकते हो कि क्या-क्या हमें लिखना होता है टर्बो सी में और इसमें। तो नॉर्मली यहाँ पर, अरे यार छोड़ो रुको, हम्म, यहाँ पर iostream dot H S T D लिखना, sorry hash include iostream dot H यहाँ पर लिखना होता है टर्बो सी पर, और यहाँ पर डॉट एच नहीं आता, यूजिंग नेम स्पेस नहीं आता टर्बो सी पर, और hash include conio dot H यहाँ लिखने की जरूरत नहीं क्योंकि C L R S C R और गैच फंक्शन लगाते नहीं है, इसलिए यहाँ पर C L R S C R getch function लगाना पड़ता है क्योंकि होल्ड करना पड़ता है। यहाँ पर सीधा आउटपुट आ जाता है, इसलिए ज़रूरत नहीं है। बट जो इंटरनल पार्ट है डैट विल बी सेम. तो जो इंटरनल पार्ट है, मेन चीज़ तो इंटरनल पार्ट समझना है, ये तो ऊपर का बेस पार्ट है, बट एग्जाम में आपको टर्बो सी वाला पार्ट लिखना पड़ेगा, यूजिंग नेम स्पेस वगैरह ये नहीं लिखना है। तो ऐसे मैंने पिक्चर मतलब और भी प्रोग्राम्स बनाया है, जैसे ये है, ये प्रोग्राम है temperature in centigrade and temperature in Fahrenheit. तो एंटर टेम्परेचर इन फ़ारेनहाइट आपको करना है, टेम्परेचर एंटर करना है फ़ारेनहाइट में और उसे सेंटीग्रेड में कन्वर्ट करना है। तो यहाँ पर हमने फार्मूला लगा दिया। तो T C equal to T F minus thirty two into five divide by nine, ये फार्मूला लगा दिया। फार्मूला एक्चुअल में गिवन रहते हैं और फिर भी ये तो छोटे मोटे फार्मूला हैं, याद करके रखिए। तो टेम्परेचर इन सेंटीग्रेड निकल कर आ जाएगा, तो टेम्परेचर इन सेल्सियस या सेंटीग्रेड वो आप यहाँ पर डिस्प्ले कर दोगे। जब आप इसे एग्जीक्यूट करोगे तो यहाँ पर रिजल्ट आपका डिस्प्ले हो जाएगा। ओके, तो ये आपका आउटपुट आ जाएगा और ये हमें कोड करना होता है। देखो यहाँ पर भी क्या है, डॉट एच हमने नहीं लगाया और यहाँ पर using name space S T D लिखना पड़ेगा एक्स्ट्रा, ओके, और रिटर्न जीरो लिखना है और यहाँ इंट लिखना है वाइड की जगह पर। ओके, टर्बो सी में करेंगे तो वाइड लिखना होता है, conio dot H head file आ जाएगा और C L R S C R getch function भी आ जाएगा। और यहाँ पर ये है, तो थोड़ा सा आपको डिफ्रेंशिएट करते हुए चलना है कि वहाँ पर क्या था, यहाँ पर क्या था। एक प्रोग्राम और देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मीन्स कन्वर्जन वाला है, ये भी हमने टर्बो सी पर देखा था, किया था। यहाँ पर अगर आप नोटिस करोगे कि क्या-क्या करना होता है, तो इस प्रोग्राम को थोड़ा सा चेक कर लेते हैं पहले।
यहाँ पर अगेन हैज़ इंक्लूड आई स्ट्रीम, फिर यूजिंग नेम स्पेस एस टी डी, फिर यहाँ पर कुछ वेरिएबल्स हमने बना ली जिसमें एम में हमने मीटर्स में डेटा एंटर कर लिया, इंटू हंड्रेड किया सेंटीमीटर में कन्वर्ट हो जाएगा, थाउजेंड से डिवाइड किया किलोमीटर में कन्वर्ट हो जाएगा, इंटू टू पॉइंट फाइव किया डिवाइड बाई ट्वेल्व किया तो ये हमारे पास इंच और फीट निकल कर आ जाएगा। ये हमने फिर डिस्प्ले किया। उसके बाद फिर जब हम रन करेंगे, रन बटन पर क्लिक करके, तो ये हमारा रिजल्ट आ जाएगा जो कि एकदम परफेक्ट है। तो ज़रूरी नहीं है कि टर्बो सी पर ही आपको पूरा प्रैक्टिस करना है। अगर वो कुछ प्रॉब्लम दे रहा है, डाउनलोड नहीं हो पा रहा है या कुछ भी आप उसे हैंडल नहीं कर पा रहे हो, तो कुछ टाइम के लिए आप ब्राउज़र का यूज़ कर सकते हो। बट स्टिल मैं बोलूँगा कि टर्बो सी प्लस प्लस पर अगर कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो उसे हैंडल करने की कोशिश कीजिए, टीचर से पूछिए, मुझसे पूछिए, but at the end Turbo C plus plus से ही आप प्रैक्टिस कीजिए। और आपके स्कूल पर डिपेंड करेगा, आप अपने टीचर से भी पूछ सकते हो कि वो, और एक कोड ब्लॉक्स वाला भी सॉफ्टवेयर आता है, तो नॉर्मली अंदर का जो पार्ट है वो तो सेम ही रहता है, आप कहीं से भी प्रैक्टिस कर लो, बस ऊपर का स्ट्रक्चर थोड़ा सा चेंज हो जाता है। ओके, तो वो आप अपने स्कूल में दो तीन लैब सेशन करोगे उससे क्लियर हो जाता है, बस इंटरनल पार्ट पर आपको फोकस करना है। ओके, तो नेक्स्ट लेक्चर में हम इफ़ कंडीशन के फाइव प्रोग्राम्स करने वाले हैं, तो बने रहिए मेरे चैनल के साथ और नेक्स्ट लेक्चर में हम इफ़ कंडीशन के फाइव प्रोग्राम्स करेंगे। Okay, thank you so much.